हेलो गाईज आज हम बिना हाथ लगाए बस पीन की साइतास से ब्लाउज को लेस लगाने वाले हैं वो भी साधारन नहीं डिजाइन दार गाईज 100% वर्क करने वाली ये ट्रिक है आपको ये ट्रिक बहुत ज़्यादा पसन आने वाली है ट्रस्समी गाईज अगर एक बार एक वीडियो आपने पूरा देख लिया ना लास्टर तक आप ये ट्रिक सिखी जाओगे बहुत आसान है गाईज ये करना और ये ट्रिक आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाली है क्योंकि हम मोटी लेस तो आसानी से लगा लेते हैं मशीन पर पतली लेस बिल्कुल भी मशिन पर लगा नहीं पाते हैं वो अच्छे से नहीं लग पाती हैं क्योंकि वो पास ज़्यादा पतली होती है जिसके कारण मशिन अच्छे से उस पर चल नहीं पाती है और एक लाइन में सफ़ाई से नहीं लगती है तेड़ी मेड़ी लग जाती है कितने भी slow और देरे क्यों ना लगाए फिर भी अच्छे से लग नहीं पाती है इसके लिए हम क्या करेंगे एक पीन की help से बहुत सफाई से और आसान तरीके से लेस लगाना सिखेंगे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने नेक पर एक इंच की दूरी पर इस तरह से निशान लगा ले रही हूँ तैस ये वाली ट्रिक में बलाउच के नेक पर ट्राइ करी हूँ आप चाहो तो कोई भी सुट या फिर कोई भी आप टोप सिल रहे हूँ उसके नेक पर भी फ्रेंट वाले नेक पर ट्राइ कर सकते हो या फिर आप बाजू डिजाइन वाली इसलिए उस सिल रहे हो उस पर भी आप ट्राइ कर सकते हो कि सकते हैं नैक पर मैंने एक इंच की दूरी पर कुछ इस तरह से गोलाई में निशान लगा लिए है एक इंच की दूरी पर चारो तरफ में अच्छी तरह से निशान लगा लिए है अब हम क्या करेंगे आप देख सकते हैं एक इंच की दूरी पर दो निशान लगा ही लिए है लेकिन एक इंच की चोड़ाई पर भी कुछ इस तरह से हम निशान लगा लेंगे आप चाहो तो एक निशान छोड़ कर भी इस तरह से लगा सकते हो ये देखी चाहो तो आप आमने सामने सब के निशान लगा सकते हो या फिर एक डोट को छोड़ कर कुछ इस तरह से दूसरी डोट के सामने आप निशान लगा सकते हो एक इंच की दूरी पर ये देखिए कुछ इस तरह से सारे मेंने कर लिए है ये देखिए निशान तो हमने लगा लिए है अब आ रहे आती है हमारी डिजाइन करने की आप किसी भी परकार की डिजाइन कर सकते हो चाहो तो इस तरह से क्रिस क्रोस डिजाइन भी कर सकते हो कितनी भी difficult design बन जाती है guys, पीन की साइता से, वो भी पतली लेस लगा रहे हैं, हम मोटी नहीं, देख सकते हैं, मेरे पास एक पीन है, साइस में थोड़ी से बढ़ी है, आपको क्या करना है, इस पीन को कुछ इस तरह से खोलना है, और ये देखिए, आप देख सकते हैं, यहाँ पर ह कुछ इस तरह से पतली से लेस में ले लिए, आप देख सकते हो, आप इसे डोरी भी बोल सकते हो, क्योंकि यह डोरी जितनी पतली है, कुछ इस तरह से में पीछे होल होगा, उसके पीछे से हमें इस तरह से डोरी को डालना है, और पीछे टक कर लेना है, इस बंडोल को आप सिलाई लगाने में आप देख सकते हो पीछे से भी पल्टा के बता रही हूँ कितनी मजबूती से हमारी जो सिलाई है वो लग चुकी है हमें क्या करना है कुछ इस तरह से पहले कपड़े पर ट्राय करके देख लेना है हमारी से अच्चे से मजबुते से आ रही है देखी गयाई से इलेश को बिलकुल भी हात नहीं लगा रही हूँ बस हमें नीचे कपड़े पी इस तरह से हाथ को रखना है और जो भी dio भी Direction में हमें इस तरह से लेश को ले जाना है देखी सकते हैं कुछ इस तरह से हम डिजाइन कर रहे हैं मैंने तो बहुत सरल और सिंपल डिजाइन बनाई है आप चाहो तो चोक की सायता से कोई भी डिफिकल्ट से डिफिकल्ट डिजाइन ड्रो कर सकते हैं और उसके उपर इसली एक लाइट करेंगी कोई भी दिकत नहीं आती है पर यह आप एक बर ट्राय ज़रूर किजीएक अब्सक्तर बहुत आफ़कर बहुत ज्यादा पसनाने वाली है प्रसणली मुझे यह ट्रिक बहुत ज्यादा पसन है क्यूंकि यह चो लेस से वह बहुत इसली लग जाती है जादा मेनत जहनजट करने के कोई ज़रूरत ही नहीं होती है और जो भी डिजाइन बनाना हो नेक में या फिर कोई भी ब्लाउज में बनाना हो या फिर स्लियोज में बनाना हो आराम से डिजाइन बन जाती है आप देख सकते हो इस तरह से हमारी लेस बन चुकी है लग चुकी लेकिन जो मैंने लगा कि आपको बताईए वोल इस लगाने में हमें बहुत प्रॉब्लम होती है तो उम्हेदिया आपको ये वीडियो अच्छी लगे होंगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे हो ना गाइस तो प्लीज एक बड़ लाइक जरूर कीजिएगा कमेंट बोक्स में जरूर लिखिएगा आपको ये केसा लगा और नेक्स्ट वीडियो किस टॉफिक पर लेकिया हो ये भी आप बताना थैंक यू फॉर वाचिंग गाईज बाई